फ्रेंड्स, आज के टॉपिक्स में हम dg synchronization की कंट्रोल लॉजिक या कंट्रोल wiring किस प्रकार से की जाती है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। पिछले वीडियो में हमने dg synchronization का एक्चुअल प्रोसेस क्या होता है, उसका फंडामेंटल क्या होता है, उसके बारे में हमने डिस्कस किया था। आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि इसकी कंट्रोल wiring किस प्रकार से की जाती है और ये खास तौर से वुडवर्ड का जेन 3000 में इसकी कंट्रोल wiring कैसे की गई है, इसका पूरा ब्रीफ मैं आपको बताऊंगा। चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम dg synchronization panel का आर्किटेक्ट समझ लेते हैं कि किस प्रकार से इसको डिज़ाइन किया जाता है और इसमें नंबर ऑफ डीजी किस प्रकार से कनेक्ट करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे अगर हम नंबर ऑफ डीजीज को कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पहले मास्टर होता है, उसके बाद दो स्लेब कनेक्ट होते हैं, जो कि सबसे पहले मास्टर ऑन होता है। जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि मास्टर पे जब लोड बढ़ जाता है तो उसके बाद ये स्लेब में ट्रांसफ़र कर देता है, तो नंबर ऑफ स्लेब में चला जाता है। इसके लिए यहाँ पे कंट्रोल यूनिट्स यूज किए जाते हैं। यहाँ पे तीन कंट्रोल यूनिट्स यूज किए गए हैं। अगर हम ग्रिड सप्लाई की बात करें तो ग्रिड से आने वाली सप्लाई एमसीबी से होके सीधा बस बार के द्वारा प्लांट में चली जाती है। और अगर हमको अगर पावर फेल होने पे डीजी कनेक्ट करना है तो इसके लिए हम यहाँ पे जीसीबी यूज़ करते हैं। ये नॉर्मल एमसीबी ही है, जो कि एसीबी जिसको हम एयर सर्किट ब्रेकर है कहते हैं, ये नॉर्मल एसीबी है, लेकिन यहाँ जनरेटर की सप्लाई आ रही है इसलिए हम इसको जीसीबी कहते हैं। अब ये जीसीबी की स्विचिंग किस प्रकार से की जाती है, ये डिसाइड कंट्रोलर करता है कि हमको सबसे पहले किस जीसीबी को ऑन करना है और एमसीबी हमारी प्रॉपर ऑफ है कि नहीं है। इन सब का काम ये कंट्रोलर के द्वारा की जाती है। अब इन सबको आपस में कम्युनिकेट कराने के लिए हम कैनवस कम्युनिकेशन का यूज़ करते हैं। इसके अलावा R S two thirty two, R S four eighty five का भी यूज़ किया जाता है। और नंबर ऑफ कंट्रोलर को आपस में इंटरकनेक्ट करना है, इसके लिए हम यहाँ पे पीएलसी को भी ऐड कर देते हैं, जो कि इसके लॉजिक को आर्किटेक्ट को समझता है और इसके अकॉर्डिंग कमांड देता है। अगर इसके अलावा हमको एक या दो डीजी को कंट्रोल करना है तो ये काम इसका डीजी कंट्रोलर सिस्टम ही कर देता है। यहाँ हम मैं आपको बता दूं कि वुडवर्ड का जेन 3000 कंट्रोलर यहाँ कनेक्ट किया गया है, जो कि यहाँ पे दिखा रहे हैं। अब मैं आपको इसको और भी डीपली ले जाता हूँ और समझाता हूँ कि इसकी कंट्रोल wiring किस प्रकार से की जाती है और ये कैसे वर्क करता है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड में हम समझ लेते हैं। दोस्तों, अब हम synchronization controller की कंट्रोल wiring किस प्रकार से की जाती है उसको हम बता देते हैं। यहाँ पे ये इसका फ्रंट पैनल दिया हुआ है जिसमें कि बहुत सारे पैरामीटर्स दिखाई दे रहे हैं। अब हम इसकी कंट्रोल wiring के लिए सबसे पहले इस स्लाइड पे जाते हैं। ये जेन 3000 का कंट्रोल पैनल दिया हुआ है और इससे हम डीजी को किस प्रकार से कंट्रोल कनेक्ट करेंगे, डीजी को किस प्रकार से कमांड देंगे और इसकी कंट्रोल wiring किस प्रकार से की जाती है, यहाँ पे हम ब्रीफ में समझेंगे। यहाँ पे जीसीबी है जो कि जनरेटर की सर्किट ब्रेकर होगा, जो कि लोड को डायरेक्ट जनरेटर से कनेक्ट करता है।
इसके बाद एमसीबी यूज किया जाता है जो कि ग्रिड की सप्लाई को लोड से कनेक्ट करता है और यहाँ पे ग्रिड की पावर सप्लाई दी गई है जो कि ट्रांसफार्मर है, जो ट्रांसफार्मर से और यहाँ से जो बस बार दिया हुआ है ये आपस में सप्लाई को डिस्ट्रीब्यूट करेगा। अब यहाँ पे सवाल उठता है कि ये पूरा सिस्टम वर्क कैसे करेगा, तो इसको कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे हम इस कंट्रोलर का यूज़ करते हैं। अगर जैसे कि किसी कंडीशन में ग्रिड की सप्लाई फेल हो जाती है तो इसकी सप्लाई को यहाँ पे ऑब्जर्व किया जाता है, क्योंकि हमको पता है कि जैसा कि हम पिछले वीडियो में जान चुके हैं कि हमको फेस एंगल, वोल्टेज और फ्रीक्वेंसी तीन पता होगी तभी हम किसी डीजी को सिंक्रोनाइज कर सकते हैं। यहाँ पे हम 440 वोल्ट की सप्लाई को डायरेक्ट कनेक्ट करेंगे और आइसोलेटर के द्वारा 120 वोल्ट की सप्लाई को इस जेन 3000 कंट्रोलर में देंगे और सीटी से जो सप्लाई आएगी उसको भी हम यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। इससे हम इसकी स्टेटस पता लगाएंगे कि ये सप्लाई मेन पावर ऑन है या फिर यहाँ पे हमको सिंक्रोनाइज कब करना है। इसके अलावा जैसे ही ग्रिड की पावर सप्लाई ऑफ होगी तो ये एमसीबी जो दिया हुआ है ये ओपन हो जाएगा। ये ओपन कमांड सीधे इस कंट्रोलर को देगा। ऐसी कंडीशन में कंट्रोलर सीधी जनरेटर को स्टार्ट कर देगा जो कि डिजिटल आउटपुट के रूप में इस जनरेटर में जाएगा। इसके बाद जनरेटर से भी फीडबैक कमांड आएगा जो कि इसे हेल्थी कंडीशन बताएगा। और इसके बाद यहाँ पे भी हम यहाँ पे तीन फेज की सप्लाई को और करंट के लिए सीटी से यहाँ पे कंट्रोलर में सप्लाई को कनेक्ट करेंगे। यहाँ पे भी हम 440 वोल्ट की सप्लाई को इस कंट्रोलर से कनेक्ट करेंगे और सीटी के द्वारा करंट को भी हम यहाँ पे मेज़र करेंगे, क्योंकि हमें आपको बता चुका हूँ कि फेज एंगल, करंट और फ्रीक्वेंसी जब ये तीनों ही सेम रहेंगी तभी हम डीजी को सिंक्रोनाइज कर पाते हैं। और इसके बाद हम जैसे ही जनरेटर ऑन होता है उसके बाद हम जीसीबी को क्लोज कर देते हैं। जीसीबी जैसे ही क्लोज होगा या स्टार्ट होगा, ये पहले मैं आपको बता चुका हूँ, एमसीबी ओपन कमांड इसको सेंड करेगी और बताएगी कि हमारा सिस्टम ऑफ हो चुका है और जीसीबी को ऑन कर देंगे। यहाँ पे जीसीबी भी फीडबैक कमांड को जनरेट करेगी। इसके अलावा बहुत से डिस्क्रीट सिग्नल होते हैं जो कि इसके पंप को या फिर इसमें जो भी एनालॉग और डिजिटल सिग्नल्स होते हैं वो जनरेटर के सिस्टम को मेज़र करेंगे। टेम्परेचर या इसमें जो भी एनालॉग या डिजिटल इनपुट आउटपुट है उस कमांड को भी, भी कंट्रोलर में दिया जाता है। इसके अलावा ओपन कमांड जब यहाँ जैसे ही पावर सप्लाई दोबारा ऑन हो जाएगी और सप्लाई आ जाएगी, ऐसी कंडीशन में जनरेटर को स्टॉप कमांड जनरेट करेगा और यहाँ पे ओपन कमांड को यहाँ पे दिया जाता है कंट्रोलर के द्वारा, जिससे कि जीसीबी ओपन हो जाएगी। और दूसरे तरफ ये क्लोज कमांड जनरेट करेगा जिससे कि एमसीबी ऑन हो जाएगी। इस प्रकार ये पूरा सीक्वेंस होता है जिससे कि डीजी को सिंक्रोनाइज किया जाता है और ये कंट्रोलर वर्क करता है। इसके अंदर की कंट्रोल wiring काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, इसलिए मैं आपको है, लेकिन मैं आपको इसके बैक पैनल से इसकी कंट्रोल वायरिंग्स बता देता हूँ कि इसकी कंट्रोल wiring में कौन-कौन से टर्मिनल यूज़ किए जाते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको ब्रीफ में इसमें बता दिया है कि इसमें कौन-कौन सी कमांड ऑन और ऑफ के लिए जाते हैं और किस प्रकार से इसकी कंट्रोल wiring की जाती है। अब हम इस कंट्रोलर के बैक पैनल में जाके एक बार और आपको समझा देता हूँ कि इसमें कौन से डिजिटल इनपुट और आउटपुट जनरेट होते हैं। यहाँ सबसे पहले एम पी यूज होता है जो मैग्नेटिक सेंसर होता है, जो कि इसमें इसके फ्लाई व्हील जो जनरेटर में फ्लाई व्हील होता है इसकी फ्रीक्वेंसी को मेज़र करता है कि हमारा जनरेटर किस फ्रीक्वेंसी पे ओवर स्पीड या स्लो स्पीड किस स्पीड में कितनी फ्रीक्वेंसी पे मूव कर रहा है। इसके अलावा यहाँ पे डिजिटल इनपुट सिग्नल आते हैं, खास तौर से ये एमसीबी और जीसीबी से आते हैं, जो कि यहाँ पे बताते हैं कि उनकी ओपन कंडीशन और क्लोज कंडीशन क्या है। और इसके अलावा यहाँ 24 वोल्ट की पावर सप्लाई जो उसकी एनर्जाइज जिसको एनर्जाइज करती है, ये ऑक्सिलरी एक्साइटेशन के लिए जनरेटर से वायरिंग्स आती है। और इसके बाद यहाँ पे डिजिटल आउटपुट सिग्नल जो रिले आउटपुट सिग्नल जनरेट किए जाते हैं, जो कि इंजन को स्टार्ट करते हैं या फिर ये पंप या ऑयल पंप को स्टार्ट करना है या फ्यूल पंप को स्टार्ट करना है, उसके लिए यहाँ पे सिग्नल जनरेट होते हैं। और इसके साथ यहाँ पे जनरेटर के लिए करंट सीटी के कनेक्शन किए जाते हैं। यहाँ पे मेन की करंट की पावर सप्लाई कनेक्ट होती है। यहाँ पे एनालॉग इनपुट जो जैसा कि यहाँ पे दिया हुआ है, जैसा कि यहाँ एनालॉग इनपुट सिग्नल्स आते हैं, यहाँ एनालॉग आउटपुट सिग्नल है जो कि जनरेटर में दिए जाते हैं। इसके अलावा मेन एसी सप्लाई, यहाँ पे मेन एसी सप्लाई जो है मेन एमसीबी से पहले जो मैंने आपको बताया था उसके लिए यहाँ पे 440 और 120 वोल्ट की पावर सप्लाई कनेक्ट होती है। और यहाँ जनरेटर के एरिया पे जो 440 और 120 वोल्ट की पावर सप्लाई है उसको यहाँ पे कनेक्ट करते हैं। और यहाँ पे बस बार का जो वोल्टेज होता है उसको यहाँ पे मेजर करते हैं। इस प्रकार ये कंट्रोल के पीछे बैक पैनल में किस प्रकार से कनेक्शन किए जाते हैं वो मैंने आपको बता दिया। इस प्रकार दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया कि synchronization पैनल के पीछे कंट्रोल वायरिंग्स किस प्रकार से की जाती है, उसका ब्रीफ में आपको बताया कि इसमें कौन-कौन से डिजिटल इनपुट और आउटपुट होते हैं। I hope मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपको समझ में आ गया होगा कि एक्चुअल synchronization सिस्टम में किस प्रकार से कंट्रोल wiring की जाती है और नंबर ऑफ जनरेटर किस प्रकार से कनेक्ट किए जाते हैं।
दोस्तों ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिए। फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक्स के साथ।